हेलो गाईज वेलकम आप कमारे चैनल पे आज इस वीडियो में जो रेडी करने वाल है वो एक और अमेजिंग सा बैटन डिसाइन है तो बने रही वीडियो के लाश्ट तक अगर चैनल पर नहीं है तो कर दीजी सब्सक्राइब बेल आइकन को प्रेस करकी कर दीजी पॉल पर एंड वीडियो को कर दो लाइक अपना खुदी इंट्रो दे देता हूं सो स्टार्ट करते हैं अच्छा वीडियो को अब लाइक करो सब्सक्राइब करो एंड वीडियो को लाश्ट तक बहुच करो आपको समझ में आ जाएगा तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले एक स्क्व प्रॉक जो है वो 15 रखें ठीक 15 इस तरीके से भी प्रेस करें डन इसको सेलेक्ट करेंगे यहां से इस एंकर को सेलेक्ट करके इस तरीके से राउंड करनेंगे सेलेक्ट कंट्रोल सी कंट्रोल सिफ्ट भी कॉपी पेस्ट प्लेस एंड इक पर चेक कर लीजिए यह लियर आपकी मेट होने चीए फिल नहीं होना चीए ठीक है तो बस निष्ट्रॉक लिए रखिए ध्यान दिजी तो कॉपी पेस्ट इन प्लेस करके आप इसे चोटा कर दीजिए सिफ्ट और और अल्ट को प्रेस करेंगे इस तरीके से चोटा कर दीए नहीं इस तरीके से एंड करेंगे अल्ट सेलेक्ट, कंट्रोल, अल्ट, ब्लेंट टूल, स्पेसिंग जोगी वो स्पैसिफ़ाइड स्टेप्स, कुछ इस तरीके से, ओके, भी प्रेस करेंगे, सेलेक्ट, ट्रांस्फोर्म, रिफ्लेक्ट, वर्टिकल, कॉपी, साइड करके, कंट्रोल प्रेस करेंगे, यहां पेस को, पकड़कर, शिफ्ट प्रेस कर देंगे, इस तरीके से, अड्जेस्ट कर देंगे, औल सेलेक्ट, ट्रांस्फोर्म, रिफ्लेक्ट, ओरिजॉन्ट, कॉपी, डाउन, कंट्रोल, सेलेक्ट, एंड शिफ्ट, एंड ओल्ड अल सेलेक्ट, रोटेट, औल सेलेक्ट करके, इसको रोटेट कर देंगे, शिफ्ट के साथ, कुछ इस तरीके से थोड़ा चोटा करते हैं, अब यह देखिए, और इसके अंदर जो है, अब यह फिल करना बागी है, इसको सेलेक्ट करते हैं, कंट्रोल जी प्रेस कर देंगे, तो हो जाएगा, अल्ट प्रेस करके, कॉपी ले लेंगे, साइड बेह जाते हैं, कुछ इस तरीके से इसको डिलेट करते हैं, सलेट, पॉल्ट, कॉपी, सिफ्ट के साथ, ध्यान दीजिए, टन, कॉपी अगए है मर पास, सिंपल इस तरीके से, अब देखिए क्या करना है, लाइण टूल लेंगे, यहाँ पे हम पहले इस को, सलेक्ट करेंगे object-expand, crunch कर दिए, फ्रु दौबरे object में जाके expand कर दिए, औस अब लेंगे हम लाइण टूल, सिंपल यहाँ से सलेक्ट करके एक लाइन ड्रो करेंगे इस तरीके से यहाँ पे अब भी ठीक सेम इसी तरीके से इधर हो गया इधर करना है सिफ्ट सिफ्ट प्रेस करके रखेंगे तो स्ट्रेट लाइन मिली आपको कि दन यहां पर करेंगे इसको सेलेक्ट करके सिफ्ट के साथ साइड करके लाइन इसको डिलेट कर देंगे अलग करते इसको सेलेक्ट सिफ्ट के साथ एंड यहां पर फिर से एड्जेक्ट कर देंगे कुछ इस तरीके से इसको करेंगे कंट्रोल सी कंट्रोल सिफ्ट वी कोपी पेस्ट इन प्लेस एंड इसको छोटा कर देंगे कुछ इतना सिफ्ट प्रेस करके इसको सेलेक्ट करेंगे कंट्रोल आल्ट बी ब्लेंट टूल स्पेसिंग जोई स्पेसिफाइड स्टेप्स ओके डन वी प्रेस करके ऑल्ल सेलेक्ट कंट्रोल जी ग्रूप छोटा करके ऑप्जेक्ट में जाएंगे पैटन मेक ओके करते हैं पैनल में आएगा टैल का जो टाइप रहेगा ब्रिक पाई कॉलम हाइट डाउन करेंगे तो सिंपल इस तरीके से एड़ेस्ट कर देंगे ओके डन यहां से इसको पापी में नाइन बाइन रखेंगे इस देख सकते हैं पैटन डन करते हैं यहां से तो पैनल में आ चुका है तो देख सकते हैं जो बहुत अमेजिंग है वाउ सो आप भी रेड़ी कीजिए पैक्टिस कीजिए एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमसकार बाइ बाइ टेक केर और प्लीज सब्सक्राइब करके जाए आगे भी ऐसे ही पैटन डिजाइल को फॉलो करते रहिएगा बाइ प्लीज सब्सक्राइब नो चुट्स आपके लिए बाइ एंद के लिए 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 इन प्रश्ट अवाराइब कर देख के लिए लिए बाइंट विए इस प्रश्ट वीडियों